ये आप कैसे कह सकते हैं कि किसी को दो सीट मिलना था, एक सीट हो गया, तीन सीट मिलना था, दो सीट हो गया? ये तो आप आपके पास जानकारी हमको नहीं लगता है कि ऐसी कोई जानकारी है आपके पास। इससे ये मतलब नहीं निकाला जाए कि कोई नाराज़ है। बातें सबकी हो रही है और हम समझते हैं कि जब एनडीए गठबंधन है तो एनडीए गठबंधन में सबका सम्मान है। सब बातें हो चुकी है, ऐलान मात्र है, समय आ गया तो ऐलान करा कर दिया जाएगा। कहीं पर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं, कहीं पर कोई नाराज़गी नहीं, सब एकजुट हैं, एकजुट हो करके चुनाव में आएंगे और 40 के 40 सीट जीतेंगे।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तीन सभाएं बिहार में हुई, लेकिन तीन सभाओं से कहीं ना कहीं जो है चिराग पासवान और उपेंद्र कुशवाहा गायब नजर आए। कहीं ना कहीं बिहार के एनडीए में सब कुछ ठीक चल रहा है या नहीं, क्योंकि जिस तरीके से बिहार सरकार के हमारे साथ मंत्री संतोष सुमन मांझी जी हैं, क्या कहेंगे सर, जिस तरीके से प्रधानमंत्री की तीन सभाएं हुई और तीन सभाओं में उपेंद्र कुशवाहा और चिराग पासवान नदारत रहे, आखिर वजह क्या रही?
देखिए, वजह कुछ नहीं है, किसी कारण से अपनी व्यस्तता के कारण, राजनीतिक व्यस्तता हो सकती है, कहीं पर कार्यक्रम होगा, इस कारण से वहाँ नहीं पहुँच पाए हैं। इससे ये मतलब नहीं निकाला जाए कि कोई नाराज़ है। बातें सबकी हो रही है और हम समझते हैं कि जब एनडीए गठबंधन है तो एनडीए गठबंधन में सबका सम्मान है और सब सम्मान के साथ ही जुड़े हुए हैं और सब एक साथ चलने के लिए, आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के अगुवाई में चलने के लिए, देश के विकास के लिए, देश की तरक्की को, देश को आगे बढ़ाने के लिए सब एकजुट हैं। और ये सिर्फ औपचारिकता है, सीट्स का घोषणा जो होता है सब चीज़ है, ये औपचारिकता मात्र है। इसके अलावा जो समय है, जिस तारीख को ऐलान किया जाएगा, वो जिस दिन आएगा वो आपको बता दिया जाएगा। बाकी सब ठीक ठाक है, कोई दिक्कत
लेकिन पहली लिस्ट जारी हुई, पहली लिस्ट में बिहार का कहीं नाम नहीं था, दूसरी लिस्ट भी तैयार है, लेकिन कहीं ना कहीं एनडीए में बिहार में चिराग पासवान नाराज चल रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा को जो सीट देने के लिए तीन सीट थी वो अब एक सीट हो गई है, और चिराग पासवान और उनके चाचा के बीच जो है विवाद चल रहा है और मामला हाजीपुर में फंस रहा है कहीं ना कहीं।
नहीं। ये आप कैसे कह सकते हैं कि किसी को दो सीट मिलना था, एक सीट हो गया, तीन सीट मिलना था, दो सीट हो गया? ये तो आप आपके पास जानकारी हमको नहीं लगता है कि ऐसी कोई जानकारी है आपके पास। ये तो आप आकलन कर सकते हैं। जब तक आधिकारिक तौर पर सामने कोई चीज़ नहीं आया तो उसके बारे में हमको नहीं बोलना चाहिए। जहाँ तक बात है सीट शेयरिंग का, हम जो समझते हैं कि जब भी कोई गठबंधन होता है तो सीटों पर भी बात होती है और विस्तृत चर्चा होती है और आपसी सहमति बनती है। ये सब बातें हो चुकी है, ऐलान मात्र है, समय आ गया तो ऐलान करा कर दिया जाएगा। कहीं पर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं, कहीं पर कोई नाराज़गी नहीं, सब एकजुट हैं, एकजुट हो करके चुनाव में आएंगे और 40 के 40 सीट जीतेंगे।
हम पार्टी कितने सीट?
देखिए, मैंने बताया ना, ऐलान होगा तो आपको बता दिया जाएगा, अभी बोलने का चीज़ नहीं होगा।
इन दिनों परिवारवाद पर खूब विवाद चल रहा है। जिस तरीके से पहले प्रधानमंत्री ने लालू परिवार पर हमला किया, फिर लालू यादव ने किया, अब फिर एक बार फिर कल बेतिया में भी उन्होंने फिर से जिक्र कर दिया है परिवारवाद का। तो आपने कहा कि परिवार सबके लिए है।
देखिए, वो उन्होंने जो बोला उसका मतलब है कि माननीय लालू प्रसाद यादव जी ने टिप्पणी किया था कि लोग मोदी का परिवार नहीं है, और उन्होंने बोला कि पूरा विश्व, पूरा देश हमारा परिवार है, 140 करोड़ जनता के हम परिवार हैं और 140 करोड़ जनता की हम चिंता करते हैं, कैसे 140 करोड़ जनता सुख शांति और समृद्धि के साथ इस देश में रहे, कैसे अमन चैन बहाल हो, इसकी चिंता वो कर रहे हैं और पूरे विश्व को, पूरे देश को एक परिवार मान के चल रहे हैं और इस देश के तरक्की के लिए रात दिन एक कर रहे हैं, बिना सोए काम कर रहे हैं, पूरे एनर्जी के साथ कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखे होंगे कि एक दिन में कितनी सभाएं करते हैं, कितनी सरकारी योजनाओं का शिलान्यास कर रहे हैं। तो उन्होंने साफ बोला कि जो व्यक्ति दूसरों के लिए काम करता है उनका लिए, उनके लिए सब परिवार हो जाता है, अपना सिर्फ परिवार कहने वाला परिवार परिवार नहीं रहता है। और उसी को योगी कहते हैं, उसी को महर्षि करते कहते हैं, उसी को तपस्वी कहते हैं। वही समाज सच्चे समाज सेवक होते हैं। आप जितने भी समाज सेवी का नाम ले लीजिए, जिनको पूरी दुनिया जानती है, उनका पूरा विश्व परिवार है। तो लालू जी इस तरह की टिप्पणी करते हैं क्योंकि सिर्फ अपने परिवार में वो जीते हैं, सिर्फ अपने परिवार को जानते हैं, इसलिए अभद्र टिप्पणी करना, किसी के बारे में इस तरह से बोलना, वो जैसे हैं, जैसे दिखते हैं, जैसे काम उनका कृत होता है और सही उनका बयान होता है, तो उन, उन बातों पर ध्यान नहीं देना है। हम लोग एक साथ काम कर रहे हैं, चालीस सीटों पर काम कर रहे हैं, चालीस सीट हमको जीतना है, नरेंद्र भाई मोदी जी के झोली में चालीस सीट डालना है।
अंतिम सवाल सर, एक सवाल, कल आरजेडी ने एक वीडियो जारी किया, उस वीडियो में कहा है कि बेतिया में 60 परसेंट कुर्सियां खाली पड़ी हुई थी, आखिर वजह क्या रही?
अब किस नज़रिए से वो वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है कि माननीय प्रधानमंत्री चले गए होंगे, उसके बाद जब लोग जा रहे होंगे तो उसका फोटो चुपके से ले लिए होंगे, नहीं तो भीड़ तो इतनी थी कि उनका कैमरामैन कहीं दब नहीं जाता अगर जो भी गलती से फोटो ले रहा।
हम्म।
अब मैं भी उस कार्यक्रम में था, उस कार्यक्रम का गवाही मैं भी देता हूँ।
हम्म, हम्म।
एक भी कुर्सियाँ खाली नहीं थी, कुर्सियाँ पैक थी, कुर्सी के बाहर भी लोग खड़े थे, टेंट के बाहर लोग खड़े थे, रोड पर खड़े थे, हेलीकॉप्टर देखने के लिए भी लोग खड़े थे। आ, माने आने जाने का हम लोग को निकलने के लिए एक घंटा लगा, वहाँ से उस उस जगह से वेन्यू से निकलने में एक घंटा लगा। और किस चश्मे से वो देख रहे थे मुझे इसकी जानकारी नहीं है। गांधी मैदान में आप लोग ने टावर पर चढ़ के, बिस्कोमान टावर पर चढ़ के दिखाया था, उसकी बात करें, वहाँ की बात ना करें। नरेंद्र मोदी जी को सुनने के लिए पूरा देश चला आता है, देश दूसरे देशों में जाते हैं, वहाँ पर नरेंद्र मोदी का नारा गूंजता है, वहाँ पर इतनी भीड़ ये बिहार में नहीं लगा सकते हैं, उतनी भीड़ वो यूएई में लगा देते हैं, यूएसए में लगा देते हैं। तो नरेंद्र मोदी की का तुलना हमको लगता है कि वो करते हैं तो वो अच्छी बात होती है, और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहता।
ऑल इज वेल है सब एनडीए में,
हमेशा बेल रहा है, तीसरी बार भी आएंगे, दो बार के साथ तीसरी बार भी आएंगे और देश को तरक्की के रास्तों पर ले जाएंगे।
हम्म। तो देखिए, हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री संतोष सुमन मांझी ने साफ शब्दों में कहा कि सब कुछ ऑल इज वेल है, जल्द ही सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय है, सब कुछ जानकारियां दे दीजिएगा। लेकिन कहीं ना कहीं चिराग जो है वो नाराज हैं और चिराग के नाराजगी कहीं ना कहीं झलक रही है। अब आने वाला वक्त ही बता पाएगा। अपने सहयोगी वीडियो जर्नलिस्ट दिवाकर ठाकुर के साथ मैं संजय कुमार, आप देखते रहे live India har pal पटना।